नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूँ सभी का इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है study with PN Lodha. साथियों, शिक्षण विधियों का पेपर नंबर बत्तीस आज आपके लिए लेकर आया हूँ। सौ टेस्टों की ये सीरीज है जिसमें आपके बत्तीसवां टेस्ट आज चल रहा है और इसके बाद भी 68 टेस्ट अभी और आने बाकी है। तो REET third grade, second grade, first grade के लिए बेहद ही उपयोगी ये test series है। नवीनतम प्रश्न देखने को मिलेंगे और आप इनमें से किसी भी शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हो तो ये test series आपके लिए रामबाण साबित होगी। साथियों, आपको शिक्षण विधि के साथ ही साइकोलॉजी और हिंदी के भी सौ सौ टेस्ट मिल रहे हैं और आपको राजस्थान जीके के सौ तो डिटेल क्लास है और सौ टेस्ट एनसीईआरटी व आरबीएससी की किताबों में से मिल रही है साथियों। तो ये सारी चीज़ें आपको निःशुल्क इस यूट्यूब चैनल पर मिलेगी। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ताकि प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जल्द ही पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, एक एक प्रश्न को व्याख्यात्मक रूप से हम हल करने वाले हैं साथी। तो देखो, प्रश्न संख्या एक है आपके, छात्रों में सामाजिकता के गुणों का विकास करने वाली शिक्षण विधि है। समस्या समाधान विधि, परियोजना विधि, सामाजिकृत अभिव्यक्ति विधि और व्याख्यान विधि। सामाजिकता के गुणों का विकास करने वाली शिक्षण विधि आपसे पूछी जा रही है। व्याख्यान विधि से कोई सा भी सामाजिक गुण विकसित नहीं होता है, तो व्याख्यान विधि तो आपका आंसर नहीं होगी। समस्या समाधान, परियोजना और सामाजिकृत अभिव्यक्ति, दिए गए विकल्पों में से जो सबसे सटीक आंसर है, यदि छात्रों में सामाजिकता के गुणों का विकास करना है तो उसके लिए सामाजिकृत अभिव्यक्ति विधि सर्वाधिक उपयोगी मानी जाती है। साथियों, कौन सी विधि? सामाजिकृत अभिव्यक्ति विधि। विकल्प तीन आपके सही रहेगा प्रश्न नंबर एक में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दो की ओर। तो चलिए दूसरा प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर दो। शिक्षण की किस विधि में अधिगम में गुणात्मक परिवर्तन हो सकता है? बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर, रटने को प्रोत्साहित करके, शिक्षण की तकनीकें अपनाकर और परीक्षा परिणामों पर केंद्रित होकर। अब आपको एक तो होता है गुणात्मक परिवर्तन और एक होता है मात्रात्मक परिवर्तन। यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है? गुणात्मक परिवर्तन हो सकता है। तो रटने को यदि प्रोत्साहित करोगे तो कभी भी गुणात्मक परिवर्तन नहीं होगा, तो ये तो बिल्कुल गलत विकल्प हो गया। पहला, तीसरा या चौथा विकल्प। साथियों, गुणात्मक परिवर्तन यदि आपको अपनाना है तो बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति अपनाकर आप गुणात्मक परिवर्तन छात्रों में कर सकते हो। क्यों? क्योंकि एक बाल केंद्रित शिक्षा पद्धति में केंद्र कौन होता है शिक्षण का? छात्र होता है, मतलब वो सक्रिय रहकर चीजों को सीखता है। अतः विकल्प एक ही आपके दूसरे प्रश्न का सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या तीन की ओर। तो तीसरा प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर तीन। प्रश्नोत्तर पद्धति का जनक किसे माना जाता है? मॉन्टेसरी को माना जाता है, वुडवर्थ को माना जाता है, फ्रोबेल को माना जाता है या सुकरात को माना जाता है। तो जो प्रश्नोत्तर पद्धति या प्रश्नोत्तर विधि है इस विधि का जनक किसको माना जाता है? मॉन्टेसरी ने तो प्रश्नोत्तर विधि नहीं दी थी, इन्होंने तो मॉन्टेसरी विधि, साहचर्य विधि ऐसी विधियाँ दी थी साथियों। फ्रोबेल ने किंडरगार्टन विधि दी थी, वुडवर्थ या सुकरात। साथियों तीसरे प्रश्न का जो सही आंसर है वो है आपके विकल्प नंबर चार, सुकरात को प्रश्नोत्तर पद्धति का जनक माना जाता है। ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस प्रश्न को आप नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लिया करो साथियों। जो इंपॉर्टेंट प्रश्न होता है उनका स्क्रीनशॉट ले लिया करो और उसमें सिर्फ वो फाइलें ही रहने दीजिए जो जो अच्छे क्वेश्चन वाले होते हैं। एग्जाम तक आपके पास 500 से 600 ऐसे प्रश्न रहेंगे जो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और उनमें से आप यूँ मानिए एग्जाम का 40 से 50 परसेंट जो मैटर है वो तो डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा। तो विकल्प आपके चार सही है यहाँ पर, तो तीसरे में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर चार पे आते हैं। चौथा प्रश्न है, बच्चों का मूल्यांकन होना चाहिए, बोर्ड परीक्षा के द्वारा होना चाहिए, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा होना चाहिए, गृह कार्य परीक्षण द्वारा होना चाहिए या लिखित एवं मौखिक परीक्षा द्वारा होना चाहिए। तो बच्चों का मूल्यांकन जिस प्रकार से किया जाना चाहिए या जिस प्रकार से होना चाहिए उस विकल्प का आपको प्रश्न नंबर चार में चुनाव करना है। देखो इस प्रश्न को मैंने पहले भी पूछ रखा है, बच्चों का मूल्यांकन किस प्रकार से होना चाहिए, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन द्वारा, सतत एवं व्यापक रूप से लगातार चले और उसके शैक्षिक एवं सह शैक्षिक क्षेत्रों का भी मूल्यांकन हो। तो सेकंड विकल्प आपके प्रश्न नंबर चार में सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पाँच पर। तो पांचवा प्रश्न है आपके, एक अच्छे परीक्षण की कौन सी विशेषता नहीं है? वैधता, विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता और उत्तीर्ण करना। देखो परीक्षण की विशेषताओं की बात की जाए तो परीक्षण वैध होना चाहिए। वैध मतलब जिस उद्देश्य की पूर्ति के लिए परीक्षण बनाया गया है उसकी पूर्ति करने वाला हो। विश्वसनीय भी होना चाहिए, विश्वसनीयता उसमें पानी पाई जानी चाहिए कि जैसे मान लो मैंने चेक की कॉपी, मैंने दस नंबर दिए पंद्रह में से, आपने की तो आपने भी दस ही दिए, तो वो विश्वसनीय है। वस्तुनिष्ठ होना चाहिए, एक प्रश्न का एक ही सही उत्तर हो, अलग-अलग उत्तर नहीं होना चाहिए। तो ये तीनों चीजें तो मूल्यांकन की मतलब सॉरी परीक्षण की विशेषता होती है, लेकिन उत्तीर्ण करना परीक्षण की विशेषता नहीं है। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर पांच में सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर छह पर। तो छठा प्रश्न है, एक प्रमाणीकृत परीक्षण में होता है विश्वसनीयता एवं वैधता, निबंधात्मक प्रश्न, मौखिक प्रश्न और प्रायोगिक प्रश्न। तो जो प्रमाणीकृत परीक्षण होता है साथियों उसमें क्या रहेगा? उसमें मौखिक प्रश्न, प्रायोगिक प्रश्न एवं निबंधात्मक प्रश्न, ये चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि उसमें क्या होना चाहिए, वो विश्वसनीय होना चाहिए और वैध होना चाहिए। अभी मैंने आपको विश्वसनीयता और वैधता का जो अर्थ है वो पिछले प्रश्न में ही बताया था, तो विकल्प एक आपके छठे प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं साथियों प्रश्न नंबर सात की ओर। सातवां प्रश्न आपसे पूछ रहा है, उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है, समय व अवधि पर निर्भर करती है, समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर निर्भर करती है, उपचारात्मक शिक्षण सामग्री पर निर्भर करती है और भाषिक नियमों के ज्ञान पर निर्भर करती है। देखो, उपचारात्मक शिक्षण यदि हम कर रहे हैं, मतलब बच्चों की कमजोरियों को दूर करने का कार्य किया जा रहा है, वो सफल किस प्रकार से होगा, उसकी निर्भरता किस पर रहेगी, आपको प्रश्न नंबर सात में इसका उत्तर देना है। तो साथियों, उपचारात्मक शिक्षण तभी सफल हो पाएगा जब हम समस्याओं के कारणों की सही पहचान कर पाएँगे। उपचार चाहे आप कितना ही अच्छा करो, अगर आपने समस्याओं के कारणों की पहचान ही नहीं की तो फिर उपचार किस चीज़ का करोगे। अतः दूसरा विकल्प आपके प्रश्न नंबर सात का सही आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर आठ पर। आठवां प्रश्न साथियों, ये देखिए आठवें प्रश्न को, उपलब्धि परीक्षणों का प्रमुख प्रयोग, प्रमुख उपयोग होना चाहिए। शिक्षण कार्य कमी मूल्यांकन में होना चाहिए, छात्रों के मूल्यांकन में होना चाहिए, उपचारात्मक शिक्षण में होना चाहिए और इन सभी में होना चाहिए। तो आठवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा बताइएगा। साथियों, उपलब्धि परीक्षण का मतलब क्या होता है कि छात्रों ने कक्षा विशेष में कितना ज्ञान अर्जित किया है, इसके लिए उपलब्धि परीक्षण आयोजित किए जाते हैं। तो उसका कहीं भी उपचारात्मक शिक्षण में प्रयोग नहीं हो रहा है, क्योंकि उपचारात्मक शिक्षण में तो निदानात्मक परीक्षण का प्रयोग किया जाता है। शिक्षण कार्य कमी में मूल्यांकन में भी उसका उपयोग नहीं होना चाहिए, बल्कि छात्रों के मूल्यांकन में उपलब्धि परीक्षणों का उपयोग होना चाहिए। मूल्यांकन में, मूल्यांकन का एक तरीका उपलब्धि परीक्षण भी है। अतः दूसरा विकल्प आपके आठवें प्रश्न का सही आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर नौ पर, तो आपके नौवां प्रश्न देखते हैं। प्रश्न नंबर नौ आपसे क्या पूछ रहा है, एक विशिष्ट अधिगम अनुभव प्रदान करने के पश्चात अधिगम किस स्तर तक हुआ है, यह मापने हेतु निम्न में से कौन सा परीक्षण उपयुक्त है? उपलब्धि परीक्षण, अभिवृत्ति परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण और उपचारात्मक परीक्षण। देखो, अभी मैंने पिछले प्रश्न में ही बताया था कि एक छात्र ने कक्षा विशेष में कितना ज्ञान अर्जित किया है, इसके लिए उपलब्धि परीक्षण का निर्माण किया जा रहा है, किया जाता है। और प्रश्न भी यही पूछ रहा है कि विशिष्ट अधिगम अनुभव प्रदान करने के पश्चात, मतलब पढ़ाने के पश्चात अधिगम किस स्तर तक हुआ है, यह मापना है। तो हम क्या करेंगे, उपलब्धि परीक्षण ही करेंगे साथियों। विकल्प एक आपके नौवें प्रश्न में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर दस की ओर। तो दसवां प्रश्न देख लेते हैं। समाजमिति विधि के प्रतिपादक है कौन? सिगमंड फ्रायड है, मोरेनो है, जीन पियाजे है और आर एस वुडवर्थ है। तो बताओ प्रश्न नंबर दस में कौन सा विकल्प आपका सही है, जो समाजमिति विधि है किसके द्वारा दी गई है साथियों? दसवें प्रश्न का जो आपके सही उत्तर है वो है Jacob L Moreno. Jacob L Moreno के द्वारा ही समाजमिति विधि का प्रतिपादन किया गया है। विकल्प दो आपके सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर ग्यारह पे आते हैं। सिगमंड फ्रायड का नाम का किस में चलता है? मनोविश्लेषणात्मक विधियों में चलता है। संज्ञानात्मक विकास में किसका नाम चलता है? जीन पियाजे का चलता है साथियों। चलिए नेक्स्ट ग्यारहवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो आपके प्रश्न नंबर ग्यारह, टाइडमैन ने किस प्रणाली का विकास किया? विभेदात्मक विधि का, विकासात्मक विधि का, व्यक्ति इतिहास विधि का और मनोभौतिकी विधि का। तो यहाँ पर टाइडमैन के द्वारा जिस विधि का विकास किया गया या जिस विधि का प्रतिपादन किया गया, उस विधि के बारे में आपसे प्रश्न नंबर 11 पूछ रहा है। तो ग्यारहवें प्रश्न का उत्तर दो, कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा ग्यारहवें प्रश्न में? साथियों, टाइडमैन के द्वारा जिस प्रणाली या विधि का विकास किया गया वो है व्यक्ति इतिहास विधि, जिसको हम केस स्टडी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? केस स्टडी भी कहते हैं। इसमें समस्यात्मक बालकों का अध्ययन किया जाता है। किनका अध्ययन किया जाता है? समस्यात्मक बालकों का अध्ययन केस स्टडी के माध्यम से ही किया जाता है। तो विकल्प आपके तीन सही है ग्यारहवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बारह पे आते हैं। बारहवां प्रश्न है आपके, कक्षा कक्ष में सामाजिक अध्ययन को पढ़ाते समय निर्धारित कालांश समय का कितना भाग स्वयं के कथन निर्देशन में लगाना चाहिए? चालीस प्रतिशत भाग, साठ प्रतिशत भाग, पचास प्रतिशत भाग और बीस प्रतिशत भाग। तो देखो, ये प्रश्न reet एग्जाम 2018 में पूछा गया था साथियों। हालाँकि इस प्रश्न में बोनस दिया गया था, मतलब इस प्रश्न को डिलीट तो नहीं किया, बोनस दे दिया कि भाई ये प्रश्न ही गलत है या इसका कोई फिक्स नहीं होता है। अतः यहाँ जो बारहवां प्रश्न है आपके, फिर भी ज़्यादा जो आंसर माना जाएगा वो है साठ परसेंट वाला, हालाँकि बोनस वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर तेरह की ओर। साथियों आपके तेरहवां प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न संख्या तेरह। राष्ट्रीय स्तर पर विद्यालय शिक्षा को तैयार करता है एनसीईआरटी, एनसीटीई, मानव संसाधन विकास मंत्रालय और इनमें से सभी। तेरहवें प्रश्न में अच्छी तरह से देख लीजिए कौन सा विकल्प आपका सही है। राष्ट्रीय स्तर की बात की जा रही है, राज्य स्तर की बात नहीं की जा रही है। राज्य स्तर पर तो करती है तैयार S I E R T और राष्ट्रीय स्तर पर तैयार होता है एन सी आर टी के द्वारा। किसके द्वारा? एन सी आर टी के द्वारा। एन सी टी ई क्या करती है, जो शिक्षक भर्तियों से संबंधित जो नियम हैं उनको बनाने का कार्य एन सी टी ई के द्वारा किया जाता है। विकल्प आपके एक सही है साथियों प्रश्न नंबर तेरह में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर चौदह की ओर। तो चौदहवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर चौदह। शैक्षिक क्षेत्र में पाठ्यचर्या का अर्थ है पढ़ाने का तरीका, मूल्यांकन प्रक्रिया, विद्यालय का संपूर्ण कार्यक्रम और कक्षा में प्रयुक्त हेतु सामग्री। देखो पाठ्यचर्या का अर्थ आपसे पूछा है वो भी शैक्षिक क्षेत्र में। साथियों एक तो शैक्षिक क्षेत्र होता है और एक होता है सह शैक्षिक क्षेत्र। तो चौदहवें प्रश्न में जो आपके सही उत्तर रहेगा, विद्यालय का जो संपूर्ण कार्यक्रम है वो पाठ्यचर्या कहलाएगा शैक्षिक क्षेत्र के अंतर्गत। विकल्प आपका तीन सही है प्रश्न नंबर चौदह में। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर पंद्रह की ओर। तो आपके पंद्रहवां प्रश्न देख लेते हैं। पंद्रहवां प्रश्न है, प्रोजेक्ट विधि को सर्वप्रथम किस वैज्ञानिक ने प्रणाली का व्यवहारिक रूप दिया? जॉन ड्यूवी ने, किलपेट्रिक ने, स्टीवेंसन ने और इनमें से कोई भी नहीं। बहुत ही उलझा हुआ प्रश्न कह सकते हो, क्योंकि आपको ये तो पता है कि प्रोजेक्ट विधि के जनक कौन है, किलपेट्रिक है। आपको ये भी पता है प्रोजेक्ट विधि किसकी विचारधारा पर आधारित है, जॉन ड्यूवी की विचारधारा पर आधारित है। दोनों ही दे रखे हैं, कोई नहीं वाला विकल्प तो हम हटा देते हैं, या तो पहला राइट है या दूसरा। लेकिन प्रश्न जिस लैंग्वेज में पूछा गया है वो लैंग्वेज कहीं ना कहीं हमें इधर उधर भटकाने वाली लैंग्वेज है साथियों। तो पंद्रहवें प्रश्न में आपके जो सही आंसर है वो रहेगा किलपेट्रिक। क्यों? क्योंकि किलपेट्रिक के द्वारा ही प्रोजेक्ट या परियोजना विधि को व्यवहारिक रूप दिया गया था साथियों। इन्होंने तो बस यूँ है कि भाई करके सीखना बताया, लेकिन उसका व्यवहारिक रूप किसने दिया? किलपेट्रिक ने। जैसे फ्रोबेल ने अपने किंडरगार्टन में खेल विधि का प्रयोग तो किया था, लेकिन खेल विधि के जनक किसको कहा जाता है? हेनरी कोल्डवेल कुक को कहा जाता है। वो वाली चीज है ये भी। सेकंड विकल्प ही आपके प्रश्न नंबर पंद्रह में सही है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे तो आपके सोलहवां प्रश्न देख लेते हैं। मानचित्र पर किसी स्थान को दर्शाना संबंधित है ज्ञान से, अवबोध से, अनुप्रयोग से और कौशल से। जैसे मानचित्र पर आपको स्थान दर्शाना है साथियों। सोलहवें प्रश्न में कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा? चौथा विकल्प। इसका संबंध हमारे कौशल से होता है, कौशलात्मक उद्देश्य से होता है। कौन से उद्देश्य की पूर्ति हो रही है? कौशलात्मक उद्देश्य की। चौथा विकल्प आपका प्रश्न नंबर सोलह में सही है। नेक्स्ट प्रश्न नंबर सत्रह पे आते हैं। तो चलिए सत्रहवां प्रश्न देख लेते हैं आपके प्रश्न नंबर सत्रह। उच्च प्राथमिक स्तर पर ऐतिहासिक तथ्यों को पढ़ाने की कौन सी विधि अधिक प्रासंगिक है? समस्या समाधान विधि, स्रोत विधि, मानचित्र विधि और परियोजना विधि। उच्च प्राथमिक स्तर मतलब कक्षा छः से आठ तक की बात की जा रही है। वहाँ पर आपको बच्चों को क्या पढ़ाना है? ऐतिहासिक तथ्य पढ़ाओगे। तो प्रासंगिक मतलब उचित की बात की जा रही है कि उचित विधि आपको दिए गए विकल्पों में से कौन सी लग रही है। तो सत्रहवें प्रश्न में जो सही आंसर है स्रोत विधि, दूसरा विकल्प आपका सही आंसर होगा साथियों। उच्च प्राथमिक स्तर पर ऐतिहासिक तथ्यों को पढ़ाने की उचित विधि स्रोत विधि है। सेकंड विकल्प ही सही रहेगा सत्रहवें में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर अट्ठारह पे आते हैं। तो आपके अठारहवां प्रश्न, सतत एवं समग्र मूल्यांकन का एक निहितार्थ है बच्चों के भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना, बच्चों के परीक्षा संबंधी भय को समाप्त करना, प्रतिदिन परीक्षाएँ लेना और हर महीने परीक्षाएँ लेना। अठारहवें प्रश्न में अच्छे से देख लीजिए प्रश्न को, कौन सा विकल्प आपका सही रहेगा। जो हम सीसी, जो सतत एवं व्यापक मूल्यांकन किया जाता है, उसका एक निहितार्थ मतलब उसका एक उद्देश्य क्या है। प्रश्न संख्या अट्ठारह का आंसर बताओ साथियों। दिए गए विकल्पों में से पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, कौन सा विकल्प आपको यहाँ पर सही लग रहा है? तो देखो जो अठारहवां प्रश्न है इसका सही आंसर है प्रतिदिन परीक्षाएँ लेना या हर महीने परीक्षाएँ लेना, ये दोनों ही विकल्प गलत है।
भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना और परीक्षा संबंधी भय को समाप्त करना, दोनों ही विकल्प बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त विकल्प है। तो इनमें से चुनाव करने में दिक्कत आ जाएगी हमें, क्योंकि अगर पहला विकल्प नहीं होता तो दूसरा हंड्रेड परसेंट राइट हो जाता, लेकिन भाषा प्रयोग का निरंतर अवलोकन करना सतत एवं समग्र मूल्यांकन का एक निहितार्थ माना जाता है। पिछले टेस्टों में भी मैंने ये प्रश्न दिया था, आपका कमेंट भी आया था कि सर इसमें दूसरा विकल्प होगा, बट ऑथेंटिक आंसर पहला ही है जब ये दोनों ही विकल्प में हो, और ये नहीं रहेगा तो फिर दूसरा आंसर है साथियों, इस बात को याद रखिएगा। फिर भी अगर आपको वापस से कुछ लगता हो तो कमेंट कर सकते हो इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट प्रश्न नंबर 19 पे आते हैं। तो उन्नीसवां प्रश्न है, शैक्षिक मूल्यांकन के उद्देश्य होते हैं, पाँच उद्देश्य होते हैं, सात उद्देश्य होते हैं, चार उद्देश्य होते हैं और तीन उद्देश्य होते हैं। उन्नीसवें प्रश्न में कौन सा विकल्प सही है साथियों? जो शैक्षिक मूल्यांकन है उसके उद्देश्यों की संख्या कितनी होती है? उन्नीसवें प्रश्न में पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा विकल्प। तो देखो उन्नीसवें प्रश्न का जो सही उत्तर है, शैक्षिक मूल्यांकन के उद्देश्यों की संख्या तीन होती है। कौन कौन से? एक तो ज्ञानात्मक उद्देश्य होता है, एक आपके भावात्मक उद्देश्य होता है, कौन सा भावात्मक उद्देश्य होता है, और एक आपके क्रियात्मक उद्देश्य होता है। तो इस प्रकार आपके चौथा जो विकल्प है उन्नीसवें प्रश्न में, यही आपका सही आंसर है। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न नंबर बीस पर। तो बीसवां प्रश्न है, श्रुत लेखन विधि का उद्देश्य नहीं है लेखन गति का विकास करना, एकाग्र चित्तता का विकास करना, वाचन गति का विकास करना और शुद्ध व स्पष्ट लेखन का विकास करना। श्रुत लेखन जिसमें सुनकर के लिखा जाता है, अध्यापक बोल रहा है, छात्र उस चीज को सुन रहे हैं और सुनकर के छात्र लिख रहे हैं साथियों, ये होती है श्रुत लेखन विधि। अब इसमें लेखन लिख रहे हैं तो लेखन गति का भी विकास होगा, एकाग्र चित्तता का भी विकास होगा, स्पष्ट और शुद्ध लेखन का भी विकास होगा, लेकिन वाचन गति इसमें कहाँ आ रही है साथियों? उसमें वाचन का तो कहीं से कहीं तक कुछ किया ही नहीं जा रहा है। अतः श्रुत लेखन विधि के उद्देश्यों में वाचन गति का विकास करना नहीं आता है। तो चौथा विकल्प आपके प्रश्न नंबर बीस में सही रहेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे प्रश्न संख्या 21 की ओर। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा साथियों। आप एक मिनट लाइक, एक मिनट निकाल करके लाइक शेयर कर देते हो तो यूँ मानिए कि एक तरह से हमें खुशी मिलती है कि भाई ज़्यादा लोगों तक हमारी जो चीज़ें हैं, हमारा जो मैटर है पहुंच रहा है। और लाइक शेयर करना मतलब सीधा से है कि ये चीज़ आपको अच्छी लगी, अच्छी लगी तभी लाइक शेयर करना, वरना मत करना आप बिल्कुल भी, ठीक है। नेक्स्ट इक्कीसवें प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो इक्कीसवां प्रश्न है आपके साथियों, विद्यार्थियों को कम से कम बताना चाहिए तथा उन्हें अधिक से अधिक खोजने के लिए प्रेरित करना चाहिए, यह कथन किसका है?
के सामने विकल्प है आर्मस्ट्रांग का, किलपेट्रिक का, जॉन ड्यूवी का और हर्बर्ट स्पेंसर का। यहाँ इक्कीसवें प्रश्न में जो सही आंसर होगा, कम से कम बताओ और अधिक से अधिक खोजने के लिए प्रयास करो। मतलब यहाँ पर खोज विधि की बात की जा रही है साथियों, तो 21वें प्रश्न में जो सही आंसर रहेगा आपके उपरोक्त कथन हर्बर्ट स्पेंसर के द्वारा कहा गया है। विकल्प नंबर आपका चार सही है इक्कीसवें प्रश्न में। नेक्स्ट प्रश्न नंबर बाईस पे आते हैं। बाईसवां प्रश्न है, प्रारंभिक स्तर पर विद्यार्थी डायरी का प्रयोग किस विधि पर आधारित है? बिनेट का विधि पर आधारित है, ठेका विधि पर आधारित है, ड्रेकाली विधि पर आधारित है और स्वयं मूल्यांकन विधि पर आधारित है। तो बाईसवें प्रश्न में देखो, जो विद्यार्थी डायरी प्रारंभिक स्तर मतलब प्राथमिक स्तर पर बच्चों को दी जाती है, वो जिस विधि पर आधारित है साथियों, उसको कहते हैं बिनेट का विधि। किस क्या कहते हैं उसको? बिनेट का विधि कहा जाता है। विकल्प एक आपके प्रश्न नंबर बाईसवें में सही है। ड्रेकाली विधि मानसिक विमंदित जो छात्र है उनके लिए प्रयोग में लाई जाती है। तो बाईसवें में प्रथम विकल्प ही आपके सही रहेगा। नेक्स्ट प्रश्न नंबर तेईस की ओर बढ़ते हैं। आपके तेईसवां प्रश्न है, सहायक सामग्री का प्रयोग भारत में सर्वप्रथम किस विधि में किया गया? दल शिक्षण में किया गया, अभिकर्मित अनुदेशन में किया गया, बुनियादी शिक्षा में किया गया और खेल विधि में किया गया। तो देखो, सहायक सामग्री का प्रयोग सबसे पहले भारत में जिस विधि में किया गया था वो है गांधी जी की बुनियादी शिक्षा, जिसको बेसिक शिक्षा के नाम से भी जाना जाता है साथियों, बेसिक शिक्षा, और कठपुतली के रूप में ये सहायक सामग्री थी। तो विकल्प नंबर आपका तीन सही है प्रश्न नंबर तेईस में। अब आज का जो सेकंड लास्ट मतलब चौबीसवां प्रश्न है वो देखेंगे। आप इसके पहले के वीडियो प्लेलिस्ट में एंड स्क्रीन में आपको मिल जाएंगे, वहां टच करके पिछले शिक्षण विधियों के जितने भी टेस्ट है वो आप देख सकते हो साथियों। तो चलिए सेकंड लास्ट मतलब चौबीसवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आपके चौबीसवां प्रश्न है, दैनिक पाठ योजनाएं आधारित होती है, इकाई योजना पर आधारित होती है, मासिक योजना पर आधारित होती है, वार्षिक योजना पर आधारित होती है और इनमें से कोई भी नहीं। तो इनमें से कोई नहीं वाला विकल्प तो यहाँ गलत है। जो दैनिक पाठ योजनाएं होती है साथियों, ये इकाई योजनाओं पर आधारित होती है। किस पर आधारित होती है? इकाई योजना पर। जो इकाई योजना है इसमें अधिकतम आप एक और सॉरी अधिकतम छः और न्यूनतम एक दैनिक पाठ योजना बना सकते हो। तो विकल्प एक आपके चौबीसवें में सही है। अब आज का अंतिम और पच्चीसवां प्रश्न देखेंगे। तो पच्चीसवां और अंतिम प्रश्न है, स्वयं के उदाहरण देना एवं स्वयं के नियम बनाना किस उद्देश्य की पूर्ति को दर्शाता है? ज्ञान, अवबोध, ज्ञानोपयोग और अभिवृत्ति। देखो, बालक खुद के उदाहरण दे रहा है और खुद के नियम बना रहा है, तो ज्ञान तो नहीं है, क्योंकि ज्ञान में तो जो चीज़ों को पहचाना जाता है, अवबोध में अंतर किया जाता है, अभिवृत्ति में उसका दृष्टिकोण दिखता है। तो यहाँ है ज्ञानोपयोग। तीसरा विकल्प आपके पच्चीसवें प्रश्न में सही है। और यह आज का टेस्ट पूरा हुआ। कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बता कर जाइए साथियों। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ टच करके आप पिछले समस्त वीडियो को देख सकते हो। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।